जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले सभी डिफेंस के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं दोस्तों। सबसे पहले है हमारा where is the headquarters of SAARC. ठीक है, सार्क का मुख्यालय जो है वो कहाँ पर है? तो जल्दी से दोस्तों बताइए कि सार्क का मुख्यालय कहाँ पर है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो दोस्तों सार्क का जो मुख्यालय है वो है काठमांडू नेपाल में। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अब दोस्तों 8 दिसंबर 1985 के लिए सार्क की स्थापना हुई थी और इसकी जो स्थापना हुई थी कहाँ पर? ढाका बांग्लादेश में। ठीक है, स्थापना हुई थी इसकी 8 दिसंबर 1985 को ढाका बांग्लादेश में, लेकिन इस समय इसका मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर जो है वो काठमांडू नेपाल में है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number two. Question number two है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख को भारत का केंद्र शासित प्रदेश कब घोषित किया गया? When was Jammu Kashmir and Ladakh declared as the union territory of India? तो दोस्तों 31 अक्टूबर 2019 के लिए लद्दाख को जम्मू कश्मीर से अलग कर दिया गया था और जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लिए यूनियन टेरिटरी जो है वो बना दिया गया था। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश कब बने थे? 31 अक्टूबर 2019 के लिए। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। तीन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, 1915 में गांधी जी ने साबरमती आश्रम कहाँ स्थापित किया था? ठीक है, 1915 में साबरमती आश्रम जो है वो स्थापित किया था, यहाँ तक आपको बिल्कुल कंफर्म हो गया है। अब ये जो साबरमती आश्रम है इसको गांधी जी ने कहाँ पर स्थापित किया था? तो दोस्तों अहमदाबाद में साबरमती नदी के किनारे साबरमती आश्रम के लिए जो है वो महात्मा गांधी ने 1915 में स्थापित किया था। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। ठीक है, कहाँ पर किया था? अहमदाबाद। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number four. Question number four है, रॉलेट एक्ट अंग्रेजों द्वारा कब पारित किया गया था? रॉलेट एक्ट अंग्रेजों द्वारा कब पारित किया गया था? ठीक है, तो रॉलेट एक्ट दोस्तों अंग्रेजों ने पारित किया था फरवरी 1919 में। ठीक है, लेकिन यहाँ पर आपको ओनली 1919 ही दिया गया है ऑप्शन, तो यहाँ पर कौन सा आपका सही होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फाइव। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, वीडियो के लास्ट में आपको कमेंट करके ये बताना है कि इन पंद्रह क्वेश्चंस में से आपने कितने क्वेश्चन जो है वो सही किए। अगर आप बारह क्वेश्चन भी दोस्तों सही कर लेते हैं तो ये आपकी अच्छी तैयारी कही जा सकती है। ठीक है, क्योंकि इस क्वेश्चन पेपर में, इस वीडियो में मैंने वही क्वेश्चन लेकर आया हूं जो आपके एग्जाम में रिपीट हो चुके हैं। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव है दोस्तों, असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ? When did the non cooperation movement start? तो असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ था दोस्तों? 1 अगस्त 1920 के लिए, ठीक है, जो है वो असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था, लेकिन यहाँ पर ओनली 1920 ही दिया गया है, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्स। छह नंबर क्वेश्चन है हमारा, name the line between India and China. Bharat और चीन के बीच सीमा रेखा का नाम बताइए। तो भारत और चीन के बीच में दोस्तों जो रेखा है उसका नाम आपको बताना है। तो भारत और चीन के बीच में दोस्तों जो रेखा है उसको बोलते हैं हम मैकमोहन लाइन, ठीक है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब दोस्तों भारत और पाकिस्तान के बीच में अगर आपसे रेखा का नाम पूछा जाता है तो आपको कौन सा ऑप्शन ठीक होगा? रेड क्लिफ, ठीक है। भारत और पाकिस्तान के बीच रेड क्लिफ रेखा है और भारत और चीन के बीच मैकमोहन रेखा है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number seven. Seven number question है दोस्तों, महात्मा गांधी जी निम्नलिखित में से किस गोलमेज सम्मेलन में शामिल हुए थे? तो दोस्तों आप सभी को पता है कि गोलमेज सम्मेलन कितने हुए थे? तीन हुए थे, ठीक है। तो महात्मा गांधी किस गोलमेज सम्मेलन में शामिल हुए? तो महात्मा गांधी जो हैं दोस्तों वो दूसरे गोलमेज सम्मेलन में शामिल हुए थे, ठीक है। तो option B question number seven का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। 1931 में ये दूसरा गोलमेज सम्मेलन लंदन में हुआ था जिसमें महात्मा गांधी ने भाग लिया था। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर एट। आठ नंबर क्वेश्चन है हमारा, भारत के रक्षा मंत्री कौन है? Who is the defence minister of India. दोस्तों मैंने जैसे कि आपको पहले ही बता चुका हूं मैं आपके लिए कि करंट अफेयर्स से आपके दो क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, और वो इसी तरह से क्वेश्चंस होंगे, या तो वो किसी क्रिकेटर से संबंधित होंगे या फिर भारत के रक्षा मंत्री, रक्षा मंत्री, डिफेंस सॉरी डिफेंस मिनिस्टर हो गया, होम मिनिस्टर हो गया, प्राइम मिनिस्टर, मतलब नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, वो दोनों क्वेश्चन भी हम आपको कवर कराएंगे। तो भारत के रक्षा मंत्री कौन है इस समय? भारत के रक्षा मंत्री हैं दोस्तों राजनाथ सिंह। अमित शाह के लिए आपको देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि अमित शाह हैं हमारे गृह मंत्री, ठीक है। चलिए अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर नाइन। नाइन नंबर दोस्तों क्वेश्चन है हमारा, नाटो का मुख्यालय कहाँ है? ठीक है, तो सबसे पहले तो मुझे नाटो की फुल फॉर्म बताइए क्योंकि इस क्वेश्चन को मैंने आपको कई बार कराया है। तो नाटो की दोस्तों जो फुल फॉर्म होती है वो होती है the North Atlantic Treaty Organization. North Atlantic Treaty Organization जो है वो नाटो की फुल फॉर्म है। और नाटो का दोस्तों हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय है बेल्जियम में, ठीक है, कहाँ पर? ब्रुसेल्स, बेल्जियम, ठीक है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, Where is the headquarters of World Bank. ठीक है, तो आपको बताना है दोस्तों कि वर्ल्ड बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है। तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर है दोस्तों वॉशिंगटन डीसी यूएसए में, यहाँ पे, ठीक है, Washington DC US, United United State में जो है वो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, तो अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 11, 11 नंबर क्वेश्चन है हमारा, टिहरी बांध किस नदी पर बना है? तो टिहरी जो बांध है वो किस नदी पर बना हुआ है? टिहरी बांध बना हुआ है दोस्तों भागीरथी नदी पर। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 है दोस्तों हमारा, सूर्य में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में है? Which element is present in maximum quantity in the sun. तो दोस्तों हाइड्रोजन जो है वो 92% तक जो है वो सूर्य में पाया जाता है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। ठीक है, सबसे ज्यादा सूर्य में कौन सी गैस पाई जाती है? हाइड्रोजन। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 13। 13 नंबर क्वेश्चन है, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो पंजाब केसरी कहा जाता है दोस्तों लाला लाजपत राय के लिए। ठीक है, तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 है दोस्तों, where is Hawa Mahal located? Hawa Mahal स्थित है। तो हवा महल जो है दोस्तों वो जयपुर राजस्थान में स्थित है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन और आज की वीडियो का last question, ice hockey team में कितने खिलाड़ी होते हैं? दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपको देखने को ज़्यादातर मेरी जो ख्याल है उससे मिल सकता है। ठीक है, how many players are on an ice hockey team. ठीक है, तो आइस हॉकी की जो टीम होती है उसमें कितने खिलाड़ी होते हैं? तो आइस हॉकी में होते हैं दोस्तों 6 खिलाड़ी। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। 15 क्वेश्चंस जो मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको लेकर आया था वो मैं आपको करा चुका हूँ। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक और इम्पोर्टेंट वीडियो को लेकर, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।